सलमान खान इंडिनों अपनी फिल्म दबंग 3 और भारत को लेकर काफी लाइम लाइट में है और जब से दबंग 3 की शूटिंग शुरू हुई है आई दिन फिल्म को लेकर कोई ना कोई नई खबर सामने आही रही है और अब जो फिल्म से जुड़ी लेटेस्ट खबर सामने आई है वो है दबंग 3 में शारू खान की एंट्री की जिहां बिल्कुल ठीक सुना आपने खबरे हैं कि दबंग 3 में चुल्बूल पांडे के साथ शारू खान बड़ा धमाका करने वाले हैं खबरों की माने तो दबंग 3 में चुल्बूल पांडे की जिदगी से जुड़े कुछ फ्रेश बैक सीन्स दिखाए जाएंगे जिसमें सलमान खान के रॉबिन हुड पांडे बनने तक के सफर को दिखाया जाएगा जहां एक रोल है एक ऐसे इंसान का जो एक इंपोर्टन्ट सीन के दौरान सलमान की मदद करता है वही इस सीन के लिए फिल्म की टेम कुछ नामों के बारे में सोच रही थी तो सलमान खान ने अपने सबसे अच्छे दोस शारुक खान को इसके लिए चुनने का फैसला किया है खबरों की माने तो सलमान खान और SRK ने कुछ अफते पहले फोन पर बात भी की थी जब सलमान ने शारुक से पूछा था कि क्या वो दबंग 3 को करना पसंद करेंगे तो शारुक ने हां में अपना जवाब दिया वैसे आपको बता दें कि शारुक खान और सलमान खान फिल्म डेस्ट्री में सबसे अच्छे दोस्त माने जाते हैं और पिछले कुछ सालों से दोनों सुपरस्टार ना कि वलिक दूसरे की फिल्मों को परमोट करते नजर आ रहे हैं बलकि उनकी फिल्म में छोटे छोटे रोल या यू कहें कि कैमियो भी कर रहे हैं इससे पहले शारुक खान ने सलमान खान की चियो ब्लाइट में एक जादूगर कर रोल प्ले किया था वही सलमान खान को शारुक खान के फिल्म जीरो के एक गाने में डांस करते हुए देखा गया था वही अब खबर ये है कि दोनों जिगरी दोस्त इससा दबंग थ्री के लिए एक बर फिर ओन स्क्रिन पर दिखाई देने वाले हैं और जब भी बॉलिवूट के दोनों सुपरस्टार साथ आए हैं और अब देखने वाले बात होगी कि दबंग थ्री में शारुक का ये कैमियो रोल कैसा होगा आपको बता दे कि दबंग थ्री को डिरेक्ट कर रहे हैं प्रभू देवा और ये फिल्म इसे साल 2019 में रिलीज होने वाली है इंडिया पॉलिवूट फायरुक रिपोर्ट